Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए लेके आया हूँ एक ऐसा नोटिफिकेशन जिससे आप सभी स्टूडेंट्स की जेब पर काफ़ी फ़र्क पड़ने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आप में से जो भी स्टूडेंट्स जुलाई 2021 सेशन के लिए नया एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे या री रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करेंगे तो दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स को यहाँ पे न्यू एडमिशन के लिए या फिर री रजिस्ट्रेशन के लिए ज़्यादा फ़ीस पेमेंट करनी पड़ेगी। इसके लिए ignou की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। लेकिन दोस्तों, इससे पहले मैं आप सभी स्टूडेंट्स के साथ में एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। जैसे कि दोस्तों, आपको मालूम है कि पहले आपके एग्जामिनेशन के लिए वन फिफ्टी रुपीज़ पर सब्जेक्ट आपको एग्जामिनेशन फ़ीस पेमेंट करनी होती थी, लेकिन अभी इसे टू हंड्रेड रुपीज़ पर सब्जेक्ट कर दिया गया। इसी तरीके से अभी आपकी एडमिशन या री रजिस्ट्रेशन फ़ीस को भी बढ़ा दिया गया। दोस्तों, ऐसे तो ignou की तरफ से ये सही नहीं किया जा रहा, कोरोना के हिसाब से आपकी फ़ीस को कम कर देना चाहिए था, लेकिन आपकी फ़ीस को यहाँ पे बढ़ा दिया गया। आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अपने दिसंबर 2020 टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए अपने Assignment सबमिट किए होंगे। अगर आपका सबमिशन स्टेटस अपडेट नहीं हो पाता है तो आप अपने रीजनल सेंटर से कांटेक्ट कीजिए या अपने स्टडी सेंटर से कांटेक्ट कीजिए। अगर आपके Assignment के Mark's या आपका Assignment का सबमिशन स्टेटस अपडेट नहीं हो पाता है तो आप अपने Assignment फिर से जमा करवा दीजिए। फ्रेंड्स, अभी देख लेते हैं इस नोटिफिकेशन को जिसमें आपकी फ़ीस बढ़ा दी गई। इस नोटिफिकेशन को 8 जून को रिलीज़ किया गया है, हालांकि इसे 9 जून को साइन किया गया है। इसमें कुछ 24 ऐसे कोर्सेज हैं जिनकी फ़ीस बढ़ा दी गई है जुलाई 2021 सेशन से। मतलब जो भी स्टूडेंट्स अभी जुलाई 2021 सेशन के लिए नया एडमिशन लेंगे या अपना री रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, उन सभी स्टूडेंट्स को इसके अकॉर्डिंगली अपनी फ़ीस पेमेंट करनी होगी। सबसे पहले बी ए जी कोर्स, जिसके लिए पहले कुछ कम फीस थी, उसे अभी बढ़ाकर तैंतीस सौ रुपये थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड कर दिया गया। बी कॉम जी के स्टूडेंट्स के लिए थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड। इसके बाद में ये ऑनर्स वाले प्रोग्राम जिनके लिए थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ रहेगा। बाद में दिया गया है B S C G bachelor of science general वाले स्टूडेंट्स के लिए four thousand nine hundred, bachelor of social work general वाले स्टूडेंट्स के लिए फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड। इसी तरीके से फिर मास्टर्स डिग्री के स्टूडेंट्स के लिए दिया गया है सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। और बाद में बी एल आई एस के लिए काफ़ी स्टूडेंट्स अप्लाई करते हैं, इसके लिए seven thousand seven hundred rupees. M com, M E C और M S K, masters of commerce, master of arts, master of arts in Sanskrit, इनके लिए भी फीस को बढ़ा दिया गया। एम कॉम के लिए eight thousand one hundred rupees, master of arts in economics के लिए एट थाउजेंड फोर हंड्रेड और मास्टर ऑफ आर्ट्स संस्कृत के लिए सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। दोस्तों, आप चाहो तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इसके अकॉर्डिंगली आप अपनी फ़ीस का अरेंजमेंट कर सकते हैं।
इसके अलावा आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक अपने असाइनमेंट जमा नहीं करवाए। दोस्तों, फिलहाल आपके असाइनमेंट सबमिशन के लिए 15 जून की लास्ट डेट दी गई है, सो आप इससे पहले अपने असाइनमेंट्स को जमा करवा दीजिए, क्योंकि जैसे जैसे आप अपने असाइनमेंट के लिए लास्ट डेट के करीब पहुंचेंगे उस टाइम पे आपके जो भी गूगल फॉर्म्स हैं या आपके रीजनल सेंटर की तरफ से कोई मेल आईडी दी गई है तो उनकी स्टोरेज फुल हो जाती है, गूगल फॉर्म्स बंद कर दिए जाते हैं। इसलिए आप लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें, इससे पहले ही अपने असाइनमेंट जमा करवा दीजिए। आप में से काफ़ी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अभी तक अपना री रजिस्ट्रेशन नहीं किया, हालांकि आपके री रजिस्ट्रेशन के लिए लास्ट डेट को एक बार एक्सटेंड कर दिया जाएगा। सो दोस्तों, आज की वीडियो में स्पेशली आप सभी स्टूडेंट्स को फ़ी स्ट्रक्चर के बारे में बताना था, जो ignou की तरफ से एक नया रिवाइज्ड फ़ी स्ट्रक्चर जारी किया गया है। दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के साथ साथ आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा। शेयर करने के साथ साथ आप अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। Thank you friends.